श्वामी दयानंद सर्जवती भारत की एक धार्मिक निता से बढ़तर थे जिन्होंने भारतिय समाज पर गहरा प्रभाव छोड़ा उन्होंने आरे समाज की स्थापना की जिसने भारतियों को धार्मिक धार्णा में परिवर्तन किया उन्होंने मूर्थी पूजा और खाली कर्म कांड पर व्यर्थ जोड़ देने के खिलाफ अपनी राय दी और मानव निर्मत हुकूम दिया कि महिराओं को वेद पढ़ने की अनुमती नहीं है उनके जन्म के बदले स्वयम को विरासत में मिली जाती विवस्था की निंदा करने का उनका विचार कत्तर पंती से कम नहीं था उन्होंने भारतिये चात्रों को समकालीन अंग्रेजी सिक्षा के शाथ साथ वेदों के ग्यान को पढ़ने वाला एक अध्यतन पाठकरम की पेशकर्ष करने के लिए एंगलो वेदिक स्कूल की शुरुवात करने का सिक्षा प्रणाली का पूरा बदलाव किया हालाकी वे वास्तों में कभी भी सिधे राजनीती में सामिल नहीं थे लेकिन उनकी राजनीती टिपनियां भारत के सुतनता संगराम के दोरान कई राजनीतिक नेताओं के लिए प्रेरना का श्रोथ थी उन्होंने महर्शी की उपाधी दी गई थी और उन्हें आधूनिक भारत के निर्माताओं में से एक माना जाता है हेलो एवरीवन मेरा नाम है नितिश पांडे और मैंने एक न्यू सीरीज स्टार्ट की है जिसमें मैं हर एक परसनालिटी के बारे में आपको मैं बताऊंगा यह बहुत ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आई रिक्वेस्ट एवरीवन कि आप इस चैनल को सब्क्राइब करें एंड वीडियो को लाइक और कॉमेंट करें आप इस चैनल पे यूपी एसी रिलेटेड सब्जेट्स को भी पढ़ सकते हैं जिनके प्लेलिस्ट हम लोगों ने बनाया है यह सारे कॉंटेंट प्री ऑफ द्यानन सर्च्वती का जनम 12 परवरी 1824 को गुजरात के टंकाडा में मूल शंकर के रूप में करसांजी लाल जी तिवारी और यशोदा भाई के गर हुआ था उनका समरिद्ध और प्रभाव साली ब्राह्मन परिवार भगवान शिव कीव का प्रबल अनुयाई था परिवार में गहरा धार्मिक होने के कारण मूल शंकर को बहुत कम उम्र से ही धार्मिक अनुष्ठान पवित्रता उपुवास का महत्व सिखाया जाता था यगो पवित्संसकार या दो बार जर्मे का अलंकार जब वह आठ वर्ष के थे तब किया गया था और इस्ते मूल शंकर को ब्राह्मन वाद की दुनिया में प्रवेश कराया था वह इन अनुष्ठानों का बहुत इमानदारी से पालन करते थे सिवरात्री के अवसर पर मूल शंकर भगवान शिव की आग्या कारिता में पूरी रात जगे रहते थे ऐसे ही एक रात में उसने एक चूहे को भगवान को प्रशाद खाते हुए और मूर्ती के शरीर पर दौड़ते हुए देखा यह देखने के बाद उन्होंने अपने आप से सवाल किया अगर भगवान एक छोटे से चूहे के खिलाफ अपनी रक्षा नहीं कर सकते तो वे विशाल दुनिया की रक्षा कैसे कर सकते हैं मूल शंकर 14 वर्ष की उम्र में अपनी बहन की मृत्यू के बाद अधियात्रिक छेत्र की ओर आकर्शित हुए थे उन्होंने अपने माता-पिता के जीवन, मृत्यू और उसके बाद जीवन के बारे के सवाल पूछने शुरू कर दिया जिसका उनके पास कोई जवाब नहीं था सामाजिक परंपराओं का पालन करते हुए शादी करने के लिए कहने पर मूल शंकर घर से भाग गया वह अगले 20 वर्सों तक पूरे देश में मंदिरों, तीर्थों और पवित्रिस्थानों का ब्रह्मन करते रहे उन्होंने पहाडों या जंगलों में रहने वाले योगियों से मुलाकात की उनकी दुविदाओं के बारे में पूछा लेकिन कोई भी उन्हें सही जवाब नहीं दे सका आंत में वे मतुरा पहुँचे जहां उनकी मुलाकात स्वामी विर्जानन से हुई मुल शंकर उनके शीष बन गए और स्वामी विर्जानन ने उन्हें सीधे वेदों में सीखने का निर्देश दिया उन्होंने अपने अध्यन के दौरान जीवन, मृत्यू और बाद के जीवन के बारे में अपनी सभी सवालों के जवाब पाए स्वामी विर्जानन ने मूल शंकर को पूरी समाज में वैदिक ज्यान फैलाने का काम सौपा और उनका नाम रिशी दयानन रखा Spiritual Beliefs महर्शी दयानन हिंदू धर्म में विश्वास करने वाले थे विश्वास की पविश्वता को बनाये रखना उनके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण था उन्होंने धर्म की अवधारनाओं की पुर्जोर वकालत की जिससे वे कभी भी पक्षपात से मुक्त और सच्चाई के अवतार के रूप में मानते थे उनके लिए अधर्म कुछ भी था जो सत्य नहीं था नियाय संगत या निस्पक्ष नहीं था और वेदों की सिक्छाओं का विरोध करता था वह किसी भी चीजों के बावजूद मानव जीवन के सम्मान में विश्वास रखते थे और अहिंसा या अहिंसा के अभ्यास की निंदा करते थे उन्होंने अपने देशवाशियों को सलाह दी कि वे अपनी उर्जा को समग्र रूप से मानव जाती की भलाई के लिए निर्देशित करें और अन्यवश्चक अनुष्थानों में बरबाद ना करें उन्होंने मूर्ती पूजा की प्रथा को रद कर दिया और उन्हें अपने फाइदे के लिए पुरोहित वाद द्वारा शुरू किया गया एक दूसित माना वह अंध विश्वास और जाती अलगाव जैसे अन्य समाजिक बुराईयों के खिलाफ थे उन्होंने स्वराजी की अवधारना की वकालत की जिसका अर्थ है विदेशी प्रभाव से मुक्त भारत निश्पक्ष और नियाईपूर्ण प्रतिभागियों की महिमा में देधीप प्यमान आर्य समाज साथ अप्रेल 1875 को दयानन सर्च्वती ने बॉम्बे में आर्य समाज का गठन किया यह एक हिंदू सुधार आंदोलन था जिसका अर्थ है रहीशो का समाज समाज का उद्देश हिंदू धर्म को काल्पनिक मान्यताओं से दूर करना था क्रिन्वन से विश्व आर्यम समाज का आदर्श वाक्य था जिसका अर्थ है इस दुनिया को महान बनाओ समाज अपने सदस्यों को मूर्ती पूजा, तीर्थ यात्रा और पवित्र नुदियों में शनान, पशु बली, मंदिरों में भेट, पुरोहितों को प्रयोगित करने आदी जैसे कर्म कांड की निंदा करने का निर्देश देता है समाज में अनुयाईयों को मौजूद विश्वासों और अनुष्ठानों का अंधा दूर्ण पालन करने के बजाए सवाल करने के लिए प्रोथसाहित किया आरे समाज ने नौकेवल भारतिये मानस को मानस के आध्यात्पिक पूर्ण घटन की मांग की बल्कि इसने विभिन समाज समाजिक मुद्धों को खतम करने की दिसा में भी काम किया इनमें से प्रात्मिक विद्वा, पूर्ण विवाह और महिला सिक्षा थी समाज ने 1880 के दशक में विद्वा पूर्ण विवाह का समर्थन करने के लिए कारेकरम शुरू किये महर्सी दयानन ने भी बालक बालक्या सिक्षा के महत्व को रेखांकित किया और बाल विवाह का विरोध किया उन्होंने घोशना की कि एक सिक्षित व्यक्ति को समाज के समग्रह लाब के लिए सिक्षित पत्नी की आवशक्ता होती है। सुद्धी आंदोलन महरशी दयानन द्वारा उन व्यक्तियों को हिंदू धर्म में वापस लाने के लिए शुरू किया गया था, जो स्वेक्षा से या अनैक्षिक रूप से इसलाम या इसाई धर्म जैसे अन्य धर्मों में परिवर्तित हो गये थे। उन लोगों को सुद्धी या सुद्ध प्रदान की गई, जिन्होंने हिंदू धर्म में वापस जाने का रास्ता खोजा और आरे समाज ने समाज के विभिन इस्तरों को भेदने, दलित वर्गों को हिंदू धर्म की तहों में वापस लाने में एक उत्कृष्ट कार किया। वेदों का ज्यान सीखने और उनके ज्यान को आगे बढ़ाने के लिए कई गुरुकुलों की स्थापना की। उनकी मान्यताओं, सिक्छाओं और विचारों से प्रेरित होकर उनके सीश्यों ने 1883 में उनकी मृत्यू के ब्याद दयानन्द एंगलो वेदिक कॉलेश जून 1886 को लाहोर में इस्थापित किया गया था, जिसके प्रधान अध्यापक लाला हंस राज थे। दयानन्द स्वर्श्वती डेथ अपनी कठरपंती सोच और सामाजिक मुद्दों और मान्यताओं के प्रति दृष्टिकून के कारण दयानन्द स्वर्श्वती ने अपने आसपास कई दुस्वन पैदा किये। 1883 में दिवाली के अउसर पर जोदपूर के महराज चसवन स्विंग दो ने महर्शी दयानन्द को अपने महल में आमंत्रित किया था और गुरु का आशिरवाद माना था। दयानन्द ने दर्बारी नर्तकी को नाराज कर दिया जब उसने राजा को उससे स्यागने और धर्म का जीवन जीने की सलाह दी। उसने महर्शी के दूर में काँच के टुकडे मिलाने वाले रसोईये के साथ सड़ियंत्र किया। महर्शी को कष्टदाई पीड़ा का सामना करना पड़ा लेकिन 30 अक्टूबर 1883 को अजमेर में दिपावली के दिन मृत्यू से पहले उन्होंने इसमें शामिल रसोईये को छमा कर दिया। यदपी महर्शी दयानन्द और आर समाज कभी भी भारतिय सुतंतता संग्राम में सीधे तोर पर सामिल नहीं हुए थे लेकिन उनके जीवन और उनकी सिक्छाओं काला अलाजपत्राय विनायक दामुदर सवरकर जैसे कई महत्रपून व्यक्षियों पर काफी प्रभाव यह स्विकार करते हुए कि उन्होंने अपनी आधियत्मित मान्यताओं पर गहरा प्रभाव डाला और राश्ट की इस्थिती को बहाल करने के लिए उनकी सराहना की थैंक यू आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जै हिन जै भारत